Hello everyone, welcome back to my channel RAHI Adhyayan Dhaam. This is Himani. आज डिस्कस करेंगे पियाजे और वाइगोत्सकी की थ्योरी में डिफरेंस यानी कि अंतर क्या है दोनों में। इससे पहले लेक्चर्स में हम पियाजे की पहले हमने पियाजे की थ्योरी पूरी कंप्लीट की है, यानी कि पियाजे का सिद्धांत, और उसके बाद हमने वाइगोत्सकी की थ्योरी पूरी कंप्लीट की है। ये दोनों चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं, मतलब उसी से रिलेट है इसलिए बता रही हूँ। अब बारी आती है इनमें डिफरेंस क्या क्या है, है ना। इसमें कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आपको डिफरेंस से क्लियर होंगे, वहाँ इतने क्लियर नहीं हो पाए होंगे। एक दो पॉइंट की मैं बात कर रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं, है ना। और दूसरी बात, ये टेंशन मत लीजिए, मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं मैम जल्दी करा दो जल्दी करा दो। ऑलरेडी दो यूनिट कंप्लीट हो चुकी हैं, है ना, दो यूनिट कंप्लीट हो चुकी हैं, हिस्ट्री और वो जो भी पार्ट आता है उसका, ठीक है, सोशलाइजेशन वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो टेंशन नहीं लेनी है, आप कितना बेहतर तरीके से सीख पा रहे हैं ये मैटर करता है, ये मैटर नहीं करता है कितना एक ही दिन में मैं दे दूँ, है ना। तो वो सी वो सारी चीज़ें इतना मैटर लेके आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए चीज़ें धीरे धीरे चल रही हैं, बहुत बेहतर तरीके से चल रही हैं मेरे ख्याल से, तो उसको वैसे ही चलने दिया जाए। और बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस, ये मैं मानती हूँ क्वेश्चन प्रैक्टिस होनी चाहिए, वो हम जल्दी स्टार्ट करेंगे, पूरी सीरीज़ करेंगे, है ना। चाहे आपका CTET हो, चाहे आपका REET हो, चाहे आपका UPTET हो, कहने का मतलब है कोई भी टेट एग्ज़ाम आपके हाथ से नहीं निकलेगा, CDP की मैं गारंटी लेती हूँ, ठीक है। और बाकी बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, अगर आप उसमें ईमानदारी से मेहनत करते हैं then don't worry, ठीक है। और ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से निकल जाएंगी, ज़्यादा टेंशन लेने वाली बातें होती नहीं हैं। और इनका ना बहुत बड़ा हवा मत बनाया करो कि बहुत बड़ी चीज़ है CTET, बहुत बड़ी चीज़ है UPTET, है ना। ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैंने एक दो लोगों को देखा है वो इस इस चीज़ को लेके इतना ज़्यादा फोकस्ड हैं या तो अपनी लाइफ में कि उनको इसके अलावा कुछ दिखता नहीं है, या फिर वो इतने ज़्यादा फोकस्ड हो गए हैं एक चीज़ पे कि उनको पता ही नहीं है अब आगे तेरा क्या होगा। दो ही कंडीशन हो सकती हैं, वो हालत अपनी नहीं करनी है। टारगेट आगे को लेके चला जाए, ये मैं मानती हूँ। ये नहीं कि सिर्फ CTET निकल गया आप सारे में हल्ला मचा दो, CTET हो गया, REET हो गया, UPTET हो, ये सारी चीज़ें करने से आपको कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आप कंट्रोल करके चलिए, मतलब कह सकते हैं जो छोटी छोटी चीज़ों पर उछलने वाली बातें होती हैं वो अच्छी नहीं होती जीवन में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो अगर मैं बात करूं पियाजे की और वाइगोत्सकी की, तो पियाजे ने क्या किया है, पियाजे ने बायोलॉजिकल जो मैच्योरेशन है, है ना, यानी कि जो जैविक परिपक्वता है उस पर ज़्यादा फोकस किया है। वो मानते हैं कि हेरिडिटी ही सब कुछ होती है, जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़ती जाएगी वैसे वैसे उसका डेवलपमेंट होता जाएगा। बट वाइगोत्सकी ऐसा नहीं मानते। वाइगोत्सकी क्या मानते हैं, वाइगोत्सकी मानते हैं सोशल सोसाइटी यानी कि और कल्चर को, ये दो चीज़ को मानते हैं, समाज को और संस्कृति को, लेकिन पियाजे क्या मानते हैं? बायोलॉजिकल मैच्योरेशन, राइट, जैविक परिपक्वता इसको बोलेंगे। और ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट, ये डिफरेंस है दोनों की थ्योरी में। अगर मैं दूसरे डिफरेंस की बात करती हूँ तो ये क्या है, ये सिर्फ इंडिविजुअल एक्टिविटी है, है ना, लेकिन ये क्या है, ये सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट है, यानी कि सामाजिक रचनाकार है, लेकिन यहाँ बच्चा अकेला है, जो जैसे जैसे उसकी एज बढ़ रही है, ये क्या हुआ है, पर्सनल फैक्टर हुआ ना, जैसे जैसे उसकी एज जा रही है वैसे वैसे उसका डेवलपमेंट हो रहा है, यानी कि उसको किसी तरीके से एक तो सपोर्ट नहीं चाहिए, ऐसा ऐसा कहते हैं पियाजे। और दूसरी बात, सॉरी, दूसरी बात ये कि वाइगोत्स्की ऐसा नहीं मानते। वाइगोत्स्की बोलते हैं कि जो सोसाइटी है, जिस सोसाइटी में, वातावरण में बच्चा रहता है, जहाँ उसकी परवरिश होती है, जिस एनवायरनमेंट के चारों तरफ उसका एनवायरनमेंट जो है, वो सारी चीज़ें, उसकी संस्कृति कैसी है, कल्चर कैसा है, वो सारी चीज़ों का प्रभाव बच्चे पे ज़्यादा पड़ता है। और यही चीज़ कह सकते हैं डेवलपमेंट में उनके इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो इन्होंने फैक्टर इन, इन्होंने दे दिया सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट, इसको बोलेंगे सामाजिक रचनाकार। हिंदी वाले लिखते जाना, ये टेंशन नहीं लेना कि लिखा नहीं है तो बोली भी नहीं हूँ, है ना, ये चीज़ नहीं। और दूसरी बात, पियाजे ने क्या किया है, इंडिविजुअल एक्टिविटीज़ को माना है, राइट, यहाँ तक क्लियर है। ये आपके सेकंड पॉइंट हो गए। अब थर्ड पॉइंट आता है। थर्ड पॉइंट क्या है, development tends to proceed from, development tends to proceed learning, मतलब कि जो आपकी कह सकते हैं पियाजे ने क्या बोला है, पहले विकास होता है, यानी कि पहले आपका डेवलपमेंट होता है, तब डेवलपमेंट जो होता है, यानी कि जो आपका विकास है वो भाषा को आ, कह सकते हैं प्रभावित करता है या फिर भाषा को आगे बढ़ाता है। यानी कि पहले आपका डेवलपमेंट हो रहा है, बच्चे का पहले डेवलपमेंट हो रहा है, देन उसकी भाषा वो सीख रहा है। अगर ऐसा, क्या आप ऐसा मानते हैं, वैसे नॉर्मली मैं पूछ रही हूँ, ऐसी चीज़ है, पहले विकास होता है और फिर बच्चा सीखता है, यानी कि जो डेवलपमेंट होता है वो लैंग्वेज को प्रोसीड करता है, समझ आया? जो डेवलपमेंट होता है वो भाषा को, विकास भाषा को प्रोसीड करता है, ठीक है, भाषा विकास को प्रोसीड नहीं करती इस केस में। लेकिन पियाजे मानते हैं कि जो लर्निंग होती है, यानी कि पहले बच्चा सीखता है उससे बच्चे का विकास होता है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे चीज़ें उल्टी हैं, यहाँ पे पहले लर्निंग होती है, ये लर्निंग है, ठीक है, बच्चा पहले सीख रहा है और देन उसका विकास हो रहा है। ये कहाँ तक आप मानते हैं, कमेंट करके बताना। और फोर्थ पॉइंट अगर हम देखें तो फोर्थ पॉइंट है, पियाजे बोलते हैं कि डेवलपमेंट एक डिसकॉन्टिन्यूस प्रोसेस है जो कि प्रूफ होता है उनकी स्टेजेस से। उन्होंने अवस्थाओं में बांटा विकास को, इसीलिए चीज़ें आ गई निकल के कि भाई इस स्टेज में इतना विकास हो रहा है, इस स्टेज में यहाँ से यहाँ तक विकास हो रहा है। तो कहने की बात है विकास रुक रहा है एक स्टेज के बाद, जबकि ऐसा होता नहीं है। ठीक है, तो डेवलपमेंट एक डिसकॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, डिसकॉन्टिन्यूस प्रोसेस, सही बात हो गई। लेकिन ये जो वाइगोत्स्की हैं ये क्या मानते हैं कि ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस क्या है, डेवलपमेंट है। डेवलपमेंट क्या है, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, यानी कि विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। लेकिन पियाजे ऐसा नहीं मानते। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। अब एक छोटा सा और इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है जो है, लिख देती हूँ पूरा, इम्पोर्टेंट है इसीलिए लिख लेना, है ना। बस एक सेकंड दो। और भाई जिसको वीडियो पसंद आ रही हो वो लाइक करके जाना, है ना। थोड़ा तो मोटिवेट फील करा दिया करो यार, थोड़ा तो ऐसे होता है ना, मोटिवेशन फील होता है जब आप, आप मुझे कैसे पता चलेगा आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है, कितनी चीज़ें ठीक चल रही हैं, ये सब चीज़ें हैं। तो जब लाइक या तो लाइक दिखे या कमेंट दिखे, जब वो चीज़ें दिखती हैं तब पता चलता है कि हाँ चीज़ें जो मैं बताना चाह रही हूँ या फिर जो चीज़ें समझने की हैं वो समझ आ रही हैं अच्छे से, ये चीज़ होती है। अब आप देख रहे हैं, मेरे को कैसे पता चलेगा कि चीज़ें ठीक हैं, है ना। और इतने सारे दिन में मैसेज करते होंगे भाई, खाना खाया नहीं खाया है, तो एक दो मैसेज कमेंट कर दिया करो, कम से कम बता तो दिया करो नलायक को, हाँ? तो बात करते हैं, इसके बाद बात आती है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। Thinking tends to precede language, मतलब कि सोच भाषा को बढ़ाती है, ऐसा मानते हैं Piaget. Thinking tends to precede language, right, यानी कि सोच भाषा को बढ़ाती है। पहले इंसान सोचता है तब उसमें भाषा विकसित होती है। वाइगोत्स्की क्या मानते हैं? वाइगोत्स्की मानते हैं कि जब बच्चे का जन्म होता है, जब बच्चे का क्या होता है, जन्म होता है, तब भाषा और लैंग्वेज, यानी कि सॉरी लैंग्वेज और थिंकिंग, यानी कि सोचना और जो उसकी भाषा है वो एक ही होती है, वो अलग-अलग नहीं होती। बट जब बच्चे की उम्र तीन साल हो जाती है, उस तीन साल तक आते आते वो दोनों आपस में मिल जाती हैं। यानी कि जब तक बच्चा बेबी बर्थ, यहाँ क्या है, यहाँ लैंग्वेज और थिंकिंग एक ही हैं, ये अलग-अलग नहीं है। लेकिन जैसे ही बच्चा तीन ईयर का हुआ, तीन साल का हुआ, आफ्टर, ठीक है, आफ्टर तीन साल का बच्चा हुआ तो ये दोनों चीजें क्या हैं, ये मिल जाएंगी। ये क्या हो जाएंगी, लैंग्वेज और थिंकिंग। ये क्या है, अलग-अलग चीजें हैं, है ना। ये क्या है, अलग-अलग चीजें हैं। जब बच्चे का जन्म हुआ तब भाषा और, अ, थिंकिंग उसकी थी अलग-अलग, बट जैसे ही वो तीन साल का हुआ उनकी भाषा और थिंकिंग हो गई एक। कितने साल के बाद? तीन साल के बाद। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, इसलिए दस बार रिपीट कर रही हूँ। यहाँ तक है आपका डिफरेंस। जो जो मेन मेन डिफरेंस थे मैंने सारे बता दिए जितने आपके काम के थे, ठीक है। इसके अलावा आपको नीड है थ्योरी बहुत बेहतर तरीके से पढ़ने के, मतलब ऐसे ऊपर ऊपर से मत पहुंचा देना, पियाजे ने चार स्टेजेस दे दी, ये लर्न कर लिया, उसका more knowledgeable other, Z D P, Z P D, ये सारी चीज़ें कर ली और उसके बाद बाकी डीपली अगर क्वेश्चंस आ रहे हैं आप बिल्कुल बत्ती गुल हो रही है, ऐसा मत करके जाना। चीज़ों को बहुत बेहतर तरीके से, जिस तरीके से पढ़ा रही हूँ वैसे पढ़ने की अगर कोशिश करेंगे आप, थोड़े भी एफर्ट डालेंगे, आपके लिए रिजल्ट उतने ही बेहतर होंगे, ये मैं प्रॉमिस करती हूँ आपको। अगर नहीं होंगे आप मैसेज करना, ग-, गलती मेरी होगी, बट आपके पॉइंट ऑफ व्यू से या आपके, अ, साइड से ये चीज़ एटलीस्ट होनी चाहिए कि आप जो पढ़ रहे हैं क्या वो ईमानदारी से पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, है ना। ये सारी चीज़ें आप ही के हाथ में हैं। सो, अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। और एक चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग है, पता नहीं आप लोगों ने नोट की होगी नहीं, मैं बहुत दिन से नोट कर रही हूँ।
वीडियो पे क्योंकि चैनल अभी स्टार्टिंग है तो व्यूज़ देखो उतने जाते नहीं हैं, बट होता क्या है, किसी ने भी अगर चैनल स्टार्ट किया हो, किसी ने कोई भी चीज़ स्टार्ट की हो, यार आप जितने बच्चे जुड़े हैं जो फिक्स हैं बच्चे, क्या उनको वो क्यों जुड़े हैं भाई? अगर मैं यहाँ टाइम पास करा रही हूँ, वो देखेंगे, वो चार बार देखेंगे, वो बाद में नहीं देखेंगे। बट एक बात, और टाइम पास के लिए चैनल बनाना होता तो क्या और तरीके का चैनल नहीं बनाया जा सकता था? यही मिला था मुझे, है? इसी में मैं मतलब अपनी भी सरदर्दी लूँ, मुझे कुछ मिल नहीं रहा है, कुछ नहीं है, है ना, ये सारी चीज़ें करूँ क्यों भाई? ठीक है, इतना खाली कोई नहीं होता। दूसरी बात, मैंने ये नोट किया कि सात से ग्यारह के बीच डिसलाइक होते हैं, और वो डिसलाइक तब आते हैं वीडियो पे, मैंने देखा है जैसे वीडियो है उसमें तुरंत डिसलाइक नहीं आएंगे, वीडियो पे डिसलाइक एक साथ आएंगे या एक भी नहीं आएंगे। कभी मैंने मेरी वीडियो पे ऐसा नहीं देखा तीन डिसलाइक हो गए, चार डिसलाइक हो गए, जो नॉर्मली मेरी कंटेंट की वीडियोस जाती हैं, या तो सात आएंगे सीधे, और व्यूज़ देख लेना कभी नहीं बड़े होंगे। तो ऐसे लोगों को भी thank you भाई, इतना टाइम देते हैं आप कि आपको याद रहता है डेली की वीडियो आई होगी, उसको डिसलाइक भी करने जाना है। सो उनका भी अपना एक प्यार है, बना रहे, है ना। और ठीक है, कुछ लोग होते हैं आपकी हर किसी की ज़िंदगी में होते हैं ऐसे फालतू लोग, बट ऐसों को पे अगर ध्यान दिया जाए और अगर मैं ये समझ लूँ कि मेरा कॉन्फिडेंस डाउन आ जाएगा, मेरा क्या होगा, या मैं तो उसके लिए वीडियो नहीं बना रही यार, फालतू जा रहा है आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, है ना। तो वीडियो बनाई है, वीडियो इन द सेंस ये चीज़ें स्टार्ट की हैं, ऐसे ही कर दी हैं। अगर कुछ करना होता क्या पेड पेड कोर्स लॉन्च हो जाते, चाहे चार बच्चे खरीद, लेकिन क्यों नहीं किया, थोड़ा प्रमोशन भी करा लेते जब पैसे आते तो। बट ये सब नहीं किया है, ये सब इसलिए नहीं किया है, कोई नीड नहीं लगी, चीज़ें चल रही हैं। भले जितने भी बच्चे जुड़े हैं, आप आप में से जितने भी जुड़े होंगे उनका रिजल्ट आए, यही कामना करती हूँ। So thank you so much. और जो लोग पहली बार चैनल को देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लेना। और दिवाली आने वाली है, सो हैप्पी दिवाली। और सेफ रहना थोड़ा सा, अगर हो सके कोशिश करना क्रैकर्स मत फोड़ना। ये थोड़ा सा है यार, दिल्ली में पॉल्यूशन लेवल देखो और चीज़ें ठीक है, अपनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ बनती है। अगर आप गांव जा रहे हैं बिल्कुल पॉल्यूशन फ्री होता है, थोड़े बहुत पटका लिए कोई बात नहीं, बट स्टिल जहां आप रह रहे हैं और वहां पहले से इतना बुरा हाल है, तो थोड़ा सा आप अपने बारे में भी सोचिए और दूसरे के बारे में भी सोचिए। So thank you so much, bye bye, take care.